Part six and इसके लास्ट पार्ट में आप सभी का स्वागत है। मैं इसकी स्टार्टिंग वहीं से होती है जहाँ पर ये पार्ट ख़त्म हुआ था, मतलब लेज और बैट्स एक साथ होते हैं। लेज और बैट्स एक दूसरे को ऐसे देख रहे थे जैसे कि अभी इनकी डेटिंग स्टार्ट ही हो जाएगी, बट यार ये सब हम नहीं चाहते। इसके बाद यहाँ पर जो बाकी बची खुची कमी है वो यहाँ की वेटर पूरी कर देती हैं। वो उन्हें यहाँ आकर कपल डिश देती हैं और कहती हैं कि आप दोनों कपल लग रहे हैं तो आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तभी यहाँ पर बैट्स कहता है कि नहीं नहीं हम कपल नहीं हैं, लेकिन लिज कहती है कि हाँ कोई बात नहीं, रख दो रख चलता है। बैट्स कहता है कि सच में? तभी लिज कहती है कि तुम्हें याद है कि जब हम पहली बार यहाँ पर मिले थे और तुमने मुझे प्रपोज़ किया था तब तुमने मेरे लिए यही डिश ऑर्डर की थी। तभी बैट्स कहता है मुझे लग नहीं रहा था कि तुम्हें याद होगी। लिज कहती है कि मुझे तो याद है। इसके बाद इन दोनों में बड़ा रोमांटिक सा माहौल बन जाता है। बैट्स लिज को उसके घर के बाहर छोड़ देता है तो यहाँ पर लिज उसे मूवी टिकट देती है। बैट्स कहता है तो ये मूवी टिकट क्या तुम मेरे साथ मूवी देखने चलोगी? लिज कहती है कि हाँ मैं भी अकेली हूँ, तुम भी अकेले हो तो चलते हैं। इसके बाद दोनों मूवी देखने जाते हैं। यहाँ पर बैट्स गेम खेलने की बात करता है पर लिज कहती है कि गेम कितने ज़्यादा बोरिंग होते हैं। दोनों जब गेम खेलते हैं तो बैट्स उस टॉय को नहीं ले पाता। स्माइल के साथ था तो उसने टॉय को जीत लिया था और उसने स्माइल को दे दिया था। तभी लिज कहती है कि देखा इसमें भी लक चाहिए। तभी हाँ बैट्स कहता है कि हाँ जिसके लक में होता है उसे तो मिल ही जाता है। यहाँ पर उसे स्माइल की बड़ी याद आ रही थी। इसके बाद ओन्नी स्माइल को एक मूवी डायरेक्टर के पास ले जाती है। डायरेक्टर उसे बताते हैं कि हम एक मूवी करने वाले हैं शॉर्ट, वो भी हॉरर। स्माइल कहती है कि हॉरर मूवी मुझे तो डर लगता है घोस्ट वगैरह इन सब चीज़ों से। तभी ओन्नी कहती है कि जस्ट रिलैक्स रिलैक्स, जब तुम इसके मेन हीरो के बारे में सुनोगी तो तुम्हारा सारा डर ऐसे ही छूमंतर हो जाएगा। तभी यहाँ पर डायरेक्टर से बताते हैं कि दरअसल इसका जो मेन हीरो है वो कोई और नहीं बल्कि कायरो है। ओनी स्माइल को कन्विंस करती है और कहती है तुम्हें और क्या चाहिए, कायरो तुम्हारे साथ होगा और तुम्हारे पास पूरा टाइम रहेगा उसका दिल जीतने के लिए, यही तो तुम हमेशा से चाहती थी और बैट्स तो तुम्हारी ज़िंदगी से अब जा भी चुका है। तभी स्माइल मानती तो नहीं है पर ओनी जब उसे बहुत ज़्यादा फोर्स करती है तो कहती है कि ठीक है तुम्हारे लिए तो मुझे पता नहीं क्या क्या और करना पड़ेगा। बैट्स और लिज को देखते हैं जो कि काफ़ी टाइम साथ में स्पेंड कर रहे थे। यहाँ पे लिज कहती है कि हम अंदर पानी में चलें। बैट्स कहता है कि तुम्हें तो पानी में जाना पसंद नहीं है। तभी लिज कहती है कि बट मुझे आज जाना है। इसके बाद ये दोनों वैसे तरीके से खेलते हैं जैसे कि लेज और कायरो खेला करते थे। यहाँ पर लेज को भी कायरो की बड़ी याद आ रही थी। ये दोनों शाम होते ही बैठे होते हैं। तभी यहाँ पर लेज कहती है कि क्या तुम मुझे अभी भी पसंद करते हो? यहाँ पर बैट्स कहता है कि तुम्हारे बारे में क्या क्या तुम मुझे अभी भी पसंद करती हो। इसके बाद बैट्स लिज को किस करता है। यहाँ पर लिज को अभी कायरो की याद आ रही थी और बैट्स को दरअसल स्माइल की याद आ रही थी। ये दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते। इन दोनों को लग रहा था शायद इनका पुराना प्यार अभी तक जिंदा है, बट वो शायद कब का मर चुका है। इन दोनों को भी अपनी फीलिंग्स का रियलाइजेशन हो जाता है। इसके बाद लिज बैट्स को सॉरी बोलती है और ये दोनों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं।
स्माइल एक हॉरर प्लेस पे पहुंचती है, यहाँ पर जंगल के बीच में शूट करना था। तभी उसके डायरेक्टर से बताते हैं कि दरअसल पहले तुम्हें किसी की स्मेल आएगी, उसके बाद तुम्हें हॉन्टेड हाउस में भाग कर जाना है, वो भी कायरो के साथ। तभी कहती है कि ओके कोई बात नहीं। इसके बाद ये जब शूटिंग जब स्टार्ट होती है तो यहाँ पर स्माइल और कायरो एक साथ आ रहे थे। तभी स्माइल कहती है मुझे सच में किसी चीज़ की स्मेल सी आ रही है। तभी कायरो कहता है कि क्या तुम तो एक्टिंग में काफ़ी माहिर हो। तभी वो कहती है कि वो एक्टिंग नहीं कर रही है, उसे सच कुछ दिख रहा है। इसके बाद स्माइल को यहाँ पर घोस्ट दिखता है जो कि दरअसल प्री प्लान नहीं था। इसके बाद वो घोस्ट को देखकर डरने लगती है और जो पूरा स्टाफ है वो भी डर कर वहाँ से भागने लगता है। यहाँ पर सभी लोग काफ़ी तेज़ तेज़ से भाग रहे थे। स्माइल भी काफ़ी दूर भाग जाती है। यहाँ पर वो काफ़ी डर रही थी। इसके बाद वो भगवान से प्रे करने लगती है कि प्लीज़ मुझे बचा लो, मुझे ऐसे भूतों के चक्कर में मरना नहीं है। इतने में ही कायरो उसके पास आता है और वो कायरो को देखकर डर जाती है। तभी कायरो कहता है कि इट्स ऑल राइट, मैं हूँ। स्माइल का पैर मोच जाता है। इसके बाद कायरो उसे अपनी बैक पर राइट देता है और कहता है कि कोई बात नहीं, हम दोनों एक साथ चल सकते हैं। दोनों बातें भी करते हैं कि आखिर इनकी ज़िंदगी में चल क्या रहा है। तभी यहाँ पर स्माइल कहती है कि जिसे मैं पसंद करती थी वो मुझे छोड़ के चला गया। यहाँ पर कायरो कहता है कि मेरे हिसाब से मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। यहाँ पर वो कहता है कि मैं भी किसी को पसंद करता था बट उसका बॉयफ्रेंड उसकी ज़िंदगी में वापस आ गया। कायरो कहता है कि तुमने मेरी हार्ट बीट सच में तेज़ कर दी है, क्या तुम मेरे साथ डेट पर चलना चाहोगी? यहाँ पर स्माइल को भी जवाब नहीं देती और कहती है कि वो सोच कर बताएगी। तभी हम लिज को वॉशरूम में देखते हैं। यहाँ पर उसकी सिस्टर उससे मिलने के लिए आती है जो कि उसकी स्टेप सिस्टर है। तो बात करती है कि तुम तो यहाँ पर रात में काम करती हो, हमारा काम तो मिडनाइट में ही स्टार्ट होता है। तभी उसका पर्पस कुछ अलग ही लग रहा था लिज को। तभी वो लिज को थप्पड़ मारती है और कहती है कि तुम डैड के लिए हमेशा एक सरदर्द हो। इसके बाद आज रुकती नहीं हो, अपनी सिस्टर को दोबारा कई सारे थप्पड़ मारती है और उसके बाल पकड़ के कहती है मुझे पता है तुम मुझसे जेलस होती हो, बिकॉज़ अपने पैसे खुद कमाती हो, अपनी ज़िंदगी अच्छे से जी रही हूँ और मुझे तुम्हारी तरह के पैसों पर डिपेंड होने की आदत नहीं है, इसलिए तुम मुझसे हमेशा जेलस होती हो। इसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। यहीं पर जो ओनी है वो तो स्माइल का दिमाग ही खा जाती है कि कायरो ने तुम्हें प्रपोज किया है, अब तुम्हें सोचना क्या है, प्रपोज कर दो एंड दैट्स ऑल राइट. इतना बोल बोल कर वो स्माइल का दिमाग खा जाती है। लिज के डैड उससे घर पर मिलने के लिए आते हैं। यहाँ पर वो लिज को थप्पड़ मारते हैं और कहते हैं कि तुम्हें अपनी बहन से सॉरी बोलनी चाहिए, तुमने ये सब नहीं किया तो तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा तुम्हारी प्रॉपर्टी में से। तभी लिज कहती है उसे कुछ भी नहीं चाहिए, ने मेरी बात सुनी भी नहीं कि आखिर झगड़ा किस बात पर हुआ था, बट आप सीधे आकर मुझ पर गुस्सा होने लगे। इसके बाद वो चली जाती है। आफ्टर दैट हम स्माइल और कायरो को देखते हैं। यहाँ पर अपने डायरेक्टर के साथ एक क्लब में आए हुए गेम खेलते हैं कि जिसके पास बोतल आकर रुकेगी उसे अपने नेक्स्ट वाले बंदे को किस करना के सामने आकर बॉटल रुकती है। यहाँ पर वो उसे एक ऑफर देते हैं, या तो कायरो को किस करो या फिर ड्रिंक करो। तरह से स्माइल ड्रिंक नहीं करती है, उसे ड्रिंक करना आता भी नहीं है। तभी कायरो और वो जस्ट किस करने वाले होते हैं, इतने में ही बैट्स का बीच में से हाथ आ जाता है और कहता है कि I am sorry but it's my client. इसके बाद वो स्माइल को लेकर चला जाता है। किस कैसे कर सकती हो? तभी स्माइल कहती है कि तुम बीच में क्यों आ रहे हो, तुम्हारी तो पहले से गर्लफ्रेंड है, प्लीज़ तुम मुझे हर्ट करना बंद कर दो, मैं बहुत ही ज़्यादा हर्ट होती हूँ जब तुम मेरे पास आ जाते हो और उसके बाद ऐसे ही चले जाते हो, तुम्हारी तो गर्लफ्रेंड पहले से ही है। बैट उससे सॉरी बोलता है और कहता है कि अब कुछ भी नहीं है, पहले ही ब्रेकअप हो चुका है। स्माइल से कहता है कि तुम सच में मुझे पसंद नहीं करती, बट स्माइल मान जाती है। इसके बाद बैट्स स्माइल को गले लगाता है और उसके बाद उसे किस करता है और कहता है कि आज से ऑफिशियली हमारी डेटिंग यहीं से स्टार्ट होती है और ये बिल्कुल ऑफिशियली डेट है इनकी। तभी हम लिज को देखते हैं जो कि अपनी फ्रेंड टाइम के साथ यहाँ पर क्लब में आती है। यहाँ पर एक लड़का लिज को अप्रोच करता है, इसके बाद उसे टच करने लगता है, तब उससे दूर भागती है।
इसके बाद लड़का उसका पीछा करते करते बाहर तक आ जाता है और कहता है कि मुझे पता है तुम यहाँ पर एक बॉयफ्रेंड ही ढूँढने आई थी, तो मैं तुम्हारे साथ हूँ ना, तो मेरे साथ चल सकती हो। तभी लिज कहती है कि व्हाट नॉनसेंस, पर वो लड़का उसका हाथ पकड़ लेता है, उसे छोड़ता भी नहीं है। इतने में ही यहाँ पर कायरो की एंट्री होती है। इसके बाद उस लड़की को एक पंच मारता है और कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी गर्लफ्रेंड को हाथ लगाने की। इसके बाद वो लिज से कहता है कि क्या तुम मेरे साथ चलना चाहोगी, तुम्हारा बॉयफ्रेंड आज तुम्हारे साथ नहीं है, क्या हुआ तुम दोनों में ब्रेकअप। तभी लिज कहती है कि दरअसल वो बिजी है तो वो कुछ टाइम बाद आ जाएगा। इसके बाद कायरो से कहता है तो तुम मुझे आज नाइट के लिए रेंट पर लेना चाहोगी, दरअसल मैं रेगुलर कस्टमर को डिस्काउंट देता हूँ। तभी लिज कहती है कि हाँ बिल्कुल चलो चलते हैं। इसके बाद ये सुनकर तो कायरो को झटका लगता है कि उसे पता था कि लिज कभी भी ऐसी चीज़ों के लिए तैयार होती ही नहीं है, बट आज लिज उसकी कार में भी बैठी थी और वो उसे डबल फ्लर्ट भी कर रही थी। तभी कायरो कहता है कि मैं पागल हूँ या तो आज इसका दिमाग ख़राब है। और उसे अपने घर पर ले तो जाता है पर यहाँ पर उसके लिए डिनर का इंतज़ाम कर लेता है। तभी यहाँ पर लिज कहती है कि मुझे डिनर नहीं करना, आज हम नाइट साथ में स्पेंड करेंगे। तभी कायरो कहता है कि तुम्हें आज हुआ क्या है, क्या बैट ने तुम्हारे साथ कुछ किया है, दोनों के बीच में कुछ हुआ है? तभी लिज कहती है कि मैंने तुमसे कहा ना बैट अभी बिजी है, तो तुम तो वैसे भी रेंटेड बॉयफ्रेंड हो तो तुम्हें ये सब दिल पर नहीं लेना चाहिए। तो कायरो खुद ही से किस करती है। यहाँ पर कायरो भी उसके काफ़ी करीब आ जाता है। लिज को आई लव यू बोलता है, लिज भी उसे लव यू टू बोलती है। इसके बाद इन दोनों में रोमांस स्टार्ट हो जाता है। कायरो की सुबह आँख खुलती है तो लिज उसके आसपास भी नहीं थी। कायरो लिज को सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद करने लगता है। इसके बाद उसका ड्रिंक करना स्टार्ट हो जाता है। तभी जैडन उसे मिलने के लिए आता है। वो उसे उसके नेक्स्ट क्लाइंट के पास जाने के लिए बोलता है क्योंकि उसने अपनी पुरानी वाली क्लाइंट को तो बहुत बुरी तरीके से परेशान किया था। तभी वो कहते हैं कि तुम्हें तो पता है कि अगर तुमने ये सब काम नहीं किया तो जो बैट्स है तो boy for rent से बेस्ट बॉय का खिताब तुमसे छीन लेगा। तभी यहाँ पर वो कहता है कि ठीक है वो तैयार है। अपने क्लाइंट से मिलने के लिए जाता है तो कोई और नहीं बल्कि लिज की वही चुड़ैल सी सिस्टर होती है, पर वो कायरो को उसकी औकात दिखाने की कोशिश करती है, रेंटेड बॉयफ्रेंड होना। और हाँ तुम लिज के भी बॉयफ्रेंड रह चुकी हो, मुझे तो लगा कि तुम उसके रियल बॉयफ्रेंड हो, बट अब मुझे पता चल रहा है कि वो इतना हॉट लड़का पटा ही नहीं सकती, तरह से तुम रेंटेड हो ना, तो चलो हम साथ में चलते हैं। इसके बाद वो उसे अपने फ्रेंड के पास ले जाती है। यहाँ पर वो कायरो को काफ़ी बेइज्जत करने की कोशिश करती है, उसे कहती है कि मेरा ग्लास भर दो, उसके बाद मुझे फ्रेंच फ्राइज पास कर दो। यहाँ पर वो लिज के बारे में बातें करना स्टार्ट कर देती है कि वो एकदम बकवास है, उसे तो डैड ने घर से भी बाहर निकाल दिया, अब उसे फैमिली की तरफ से कोई भी सपोर्ट नहीं है, इसकी वजह से वो काफ़ी परेशान भी है। तभी कायरो को सारी बात पता चल जाती है कि आखिर हुआ क्या। इसके बाद वो कहता है कि तुम ही सबसे ज़्यादा बकवास इंसान हो, मुझे पता है कि लिज ने तुम्हें जब थप्पड़ मारा होगा उसकी वजह भी तुम्हारी ही गलती होगी। इसके बाद वो सारी फ्रेंड के सामने उसे बेइज्जत कर देता है और अपने जेब से काफ़ी सारे पैसे निकाल कर उसके मुंह पर फेंक कर चला जाता है और कहता है कि ये जो तुम पैसे मुझे रेंट पे लेने के लिए चुकाने वाली थी ये मैं तुम्हारे मुँह पर ही मार कर जा रहा हूँ, और हाँ अगर तुम्हें और पैसों की ज़रूरत पड़े तो तुम्हें तो अपनी डैड से मिल ही जाएंगे, तो तुम लिज को बेकार कहना बंद कर दो बिकॉज सबसे ज़्यादा वर्स्ट तो तुम ही हो। बैट्स की सिस्टर जैडन से मिलने के लिए आती है और कहती है कि तुम मेरे भाई को और तुम्हारे यहाँ पर कितने दिनों तक काम करना पड़ेगा। तभी जैडन कहता है डेब्ट तो अभी तक चुका भी नहीं है, और यहाँ पर स्माइल भी ये सारी बातें सुन रही थी। इसके बाद वो कहती है कि ठीक है मैं भी जा रही हूँ। तभी जैडन स्माइल को नोटिस तो कर लेता है बट उसे इग्नोर कर वहाँ से चला जाता है। स्माइल बैट्स की छोटी सिस्टर का पीछा करती है, वो अपने बॉयफ्रेंड से मिलने के लिए गई थी।
ये बॉयफ्रेंड वही है जिसको उसने डेप्ट से आज़ाद करने के लिए पर बेचारे बैट्स की बलि दे रही है। दरअसल बैट्स जो पैसे कमाता है डेप्ट चुकाने में चले जाते हैं, जो कि उसकी बहन अपने बॉयफ्रेंड की वजह से चुका रही है। मतलब उसका बॉयफ्रेंड पहले बॉयफ्रेंड रेंट में काम करता था, पर जैडन से कहकर उसने उसे आज़ाद कर लिया, बट उसका भी किराया तो उसे चुकाना पड़ेगा, वो भी परमानेंटली। दरअसल वो बंदा अपनी मम्म का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखता है। तभी स्माइल को लगता है शायद वो गलत है, वो लड़का तो काफ़ी अच्छा है। बाहर निकलती है तो देखती है कि वो बंदा तो बड़े आराम से रेस लगा रहा है। तभी वो उसका पीछा करती है तो यहाँ पर उसकी बातों से उसे पता चलता है कि वो ये सब बस पैसे हड़पने के लिए कर रहा है ताकि उसे बॉयफ्रेंड में काम भी ना करना पड़े और आराम से उसे पैसे ही मिलते रहें। बात खत्म। यहाँ पर वो स्माइल को भी देख लेता है। इसके बाद ये सभी स्माइल के साथ गलत करने की कोशिश करते हैं और वीडियो भी बनाने की कोशिश करते हैं। इतने में ही यहाँ पर बैट्स की एंट्री होती है। यहाँ पर वो सभी को मारता है क्योंकि उसने स्माइल को ट्रैक कर लिया था, क्योंकि स्माइल अब फोन जो नहीं उठा रही थी। ये सभी जैडन के पास जाते हैं। यहाँ पर वो उस बंदे को भी बांध कर रखते हैं। यहाँ पर जैडन कहता है कि तुम सब कर क्या रहे हो। यहाँ पर जो बैट्स है वो रेंट का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसे फाड़ देता है और कहता है कि वो यहाँ से जा रहा है। तभी जैडन कहता है कि रुको, मैं तुम्हें फिफ्टी फिफ्टी शेयर देने के लिए तैयार हूँ। बैट्स अब बहुत ही ज़्यादा फेमस हो चुका था। फिलहाल के लिए boy for rent का बेस्ट बॉय का खिताब भी मिल रहा था। तभी यहाँ पर बैट्स कहता है कि वो बिल्कुल तैयार नहीं है। तभी वो कहता है कहता है कि सिक्सटी फोर्टी सेवेंटी थर्टी अभी भी नहीं मानोगे तुम, मतलब वो उसे बहुत ही ज़्यादा पैसे ऑफर करता है पर बैट्स नहीं मानता। इसके बाद वो जैडन को काफ़ी मारता है। तभी जैडन पिटते हुए भी यही कह रहा था, ठीक है तो मैं तुम्हें एट्टी ट्वेंटी दे रहा हूँ, मतलब एट्टी परसेंट तुम्हारा ट्वेंटी परसेंट मेरा। तभी बैट्स उसे और मारता है और कहता है कि ठीक है अब नाइन्टी परसेंट। वो बोलते बोलते नाइन्टी फाइव परसेंट तक पहुँच जाता है, पर बैट्स मानता तो बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर उस बंदे की कुटाई भी हो जाती है। दोनों लड़कियाँ उस बंदे को मारकर अपना बदला लेकर ही जाती हैं। आफ्टर that bats की सिस्टर उसे सॉरी बोलती है। यहाँ पर बैट्स कहता है कि तुम मेरी छोटी सिस्टर हो, तुम्हें एक बात समझ में आई, वही बहुत है। इसके बाद वो स्माइल को भी गले लगा लेता है। स्माइल कहती है कि वो बस सच्चाई का पता लगाना चाहती थी। तभी बैट्स कहता है कि अगली बार ऐसी सिचुएशन में खुद को मत डालना, नहीं तो मैं ज़िंदगी भर खुद को माफ़ नहीं कर पाऊंगा। तभी स्माइल कहती है कि ऑल राइट, मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी। यहीं पर हम लिज को देखते हैं अपना सिंगिंग परफॉर्मेंस दे रही होती है। तभी यहाँ पर कायरो की एंट्री होती है। कायरो भी वहाँ पर सिंग करने लगता है। इतने में लिज बाहर चली जाती है। इसके बाद कायरो बाहर आता है और उसे ऑफिशियली प्रपोज कर देता है, can you be my girlfriend. इसके बाद वो लिज को किस करता है। यहाँ पर सभी लोग उनके लिए चेयरअप करते हैं और यहीं से इनकी फुली ऑफिशियली डेटिंग स्टार्ट होती है। इसके बाद साथ साथ में कारो जैडन के पास भी जाता है। यहाँ पर वो अपने बॉयफ्रेंड का कॉन्ट्रैक्ट भी कैंसिल कर देता है और उसे भी एक पंच मारता है। जैडन की पिटाई तो यहाँ पर बहुत हो चुकी थी। इसके बाद ये दोनों कपल की ऑफिशियली डेटिंग स्टार्ट हो जाती है। इस drama की हैप्पी हैप्पी एंडिंग तो हो जाती है, बट boy for rent अभी तक बंद नहीं हुआ था। जैडन अभी भी उसका मालिक है। सो इसी के साथ ये drama यहीं पे खत्म होता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट drama के साथ and thank you so much guys for watching.